रोमांस के लिए प्रेमिका को जरूर लेकर जाएँ Khajuraho, जिसके दर्शन के बिना भारत दर्शन अधूरा है। Khajuraho बुंदेलखंड में स्थित एक ऐसा स्थल है जो अतीत के स्वर्णिम साध्य के साथ वर्तमान के सामने गौरवपूर्ण मुद्रा में खड़ा है। Khajuraho बुंदेलखंड का वक्ष स्थल, वास्तुकला का अपूर्व भंडार, समस्त विश्व का आकर्षण, सांस्कृतिक एवं आध्यात्मिक चेतना का केंद्र है। Khajuraho की स्थापत्य कला में निर्माण के बिंदु बिंदु में प्रेम के अनुपम आख्यान अथवा काम सूत्र की शाश्वत कला गुथी है। पत्थरों में काम क्रीड़ाएं, काम कला का हर रूप सजीव रूप से उत्कीर्ण है। मध्ययुगीन मांस की ये सजीव मूर्तियां आज भी अतुलनीय हैं। आज भी ऐसा लगता है कि यहाँ की मिथुन मूर्तियों के अंग प्रत्यंग में खनक भरी गुनगुनाहट है, जिनके उद्वेलन को शब्द की सीमा में नहीं बांधा जा सकता। हरे भरे जंगलों की हरितिमा में छिपा यह अनमोल सौंदर्य प्राय 600 वर्षों तक मानव के नेत्रों से अछूता रहा। सन 1840 में एक ब्रिटिश शिकारी दल ने इस स्थल का पता लगाया था। बाद में उत्खनन के माध्यम से मिट्टी के गर्भ में दबा यह अनुपम सौंदर्य बाहर आया तथा सन 1923 में यह सर्वसाधारण में यात्रा हेतु चर्चित हुआ। यहाँ के शिल्प सौंदर्य को देखकर यही कहा जा सकता है, Khajuraho के दर्शन के बिना भारत दर्शन अधूरा है। निर्माण काल की दृष्टि से Khajuraho के मंदिरों को दो भाग में विभाजित किया जा सकता है। एक पूर्ववर्ती, जिसके अंतर्गत चौसठ योगिनी लहगुहा महादेव, ब्रह्मा मतंगेश्वर और बराह मंदिर आदि आते हैं। दूसरा परवर्ती, जिसमें शेष सभी मंदिर आते हैं। चंदेल वंश के राजाओं ने कुल पचासी मंदिर बनवाए थे, जिनमें से वर्तमान में केवल 22 मंदिर शेष बचे हैं। Khajuraho में सबसे प्राचीन मंदिर कंदारिया महादेव मंदिर है, जो कि मध्यकालीन भारतीय स्थापत्य का भव्यतम स्मारक है। यह भारत की सर्वोत्तम वास्तुकृतियों में अपना गौरवपूर्ण स्थान रखता है। यह मंदिर 117 फुट ऊंचा, 117 फुट लंबा तथा 66 फुट चौड़ा है। मंदिर को सामने की ओर से देखने से यूं प्रतीत होता है कि जैसे एक शिखर वाला विशाल पर्वत खड़ा हुआ हो, एवं मंदिर का प्रवेश द्वार यूं प्रतीत होता है जैसे किसी कंदरा या गुफा का द्वार हो। इसलिए ही इस मंदिर का नाम कंदारिया महादेव अर्थात कंदरा में रहने वाले शिव पर पड़ा है। लक्ष्मण मंदिर का निर्माण लगभग 930 ईस्वी में यशोवर्मन नामक राजा ने कराया था। इनका एक नाम लक्ष्मण वर्मन भी था।
इसलिए यह मंदिर लक्ष्मण मंदिर कहलाता है। वैसे यह मंदिर भगवान विष्णु का है। पंचायतन शैली में बना हुआ यह मंदिर Khajuraho में अब तक प्राप्त सभी मंदिरों में सबसे सुरक्षित स्थिति में है। कहा जाता है कि इस मंदिर के निर्माण के लिए मथुरा से सोलह हजार शिल्पकारों को बुलाया गया था तथा यह मंदिर लगभग सात वर्षों में बनकर तैयार हुआ था। लक्ष्मण मंदिर के बाद विश्वनाथ मंदिर लगभग 1002 ईस्वी में महाराजा धंगदेव वर्मन ने बनवाया था। यह मंदिर भी लक्ष्मण मंदिर के समान पंचायतन शैली का बना हुआ है, किंतु वर्तमान में केवल दो ही उप मंदिर उत्तर पूर्व एवं दक्षिण पश्चिम कोनों में स्थित हैं। बाकी दक्षिण पूर्व और उत्तर पश्चिम के कोनों के उप मंदिर टूट चुके हैं। मंदिर के सामने का नंदी मंदिर, जो कि विश्वनाथ मंदिर के ही चबूतरे पर बना है, दर्शनीय है। चित्रगुप्त मंदिर राजा धंगदेव वर्मन के पुत्र महाराजा गंडदेव ने 11वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बनवाया था। Khajuraho में बने मंदिरों में केवल यही एकमात्र सूर्य मंदिर है। इस मंदिर का नाम चित्रगुप्त नामक उपदेवता के नाम पर पड़ा, जिनके बारे में हिंदू धारणा है कि यह मनुष्यों के कर्मों का लेखा जोखा रखते हैं। गर्भगृह में स्थित रक्षारूढ़ भगवान सूर्य की प्रतिमा के दाहिनी ओर हाथ में लेखनी लिए चित्रगुप्त की खंडित प्रतिमा है। यह मंदिर निरंधार शैली में बना है। चौसठ योगिनी मंदिर सबसे प्राचीन मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण चंदेल राजवंश के अस्तित्व में आने के लगभग 300 वर्ष पूर्व हुआ था। इस मंदिर की यहाँ उपस्थिति इस बात को प्रमाणित करती है कि चंदेलों के अस्तित्व में आने से पहले यहाँ तंत्र दर्शन का बहुत प्रभाव था, क्योंकि चौसठ योगिनियों की पूजा तांत्रिकों के द्वारा ही की जाती थी। यह मंदिर पूर्णतः लावा पत्थर का बना हुआ है। चौसठ योगिनी मंदिर के समीप ही पश्चिम दिशा की ओर लाल गुहा सागर के किनारे भगवान शिव का लाल गुहा मंदिर बनाया गया है। पश्चिम विमुखी मंदिर है जिसमें शिखर पिरामिड आकार का है। वर्तमान में गर्भगृह पूर्णतः खाली पड़ा है तथा मंदिर के सामने नंदी की एक सुंदर प्रतिमा है। चंदेल राजाओं के द्वारा बनवाए गए मंदिरों में मतंगेश्वर ही पहला मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण हर्षवर्धन ने 1920 ईस्वी के लगभग करवाया था। Khajuraho के पुरातन मंदिरों में यही एकमात्र ऐसा मंदिर है जिसमें आज भी पूजा पाठ होता है। यह Khajuraho का पवित्रतम मंदिर है। वराह मंदिर लावा पत्थर की ऊंची नींव पर काफी ऊंचाई पर बालू पत्थर का आयताकार मंडप के रूप में बना हुआ है। इस मंदिर में भगवान विष्णु को वराह रूप में दिखलाया गया है। वृहत एवं एक ही पत्थर की बनी हुई 2.6 मीटर लंबी इस मूर्ति की विशेषता इसके ऊपर बनी छोटी अनगिनत देवी देवियों की प्रतिमाएं हैं। यह वराह भगवान के उसी रूप को दर्शाती हैं जब वे हिरण्याक्षक नामक राक्षस को मारकर पृथ्वी को पाताल से निकालकर लाए थे।
देवी जगदम्बा मंदिर चित्रगुप्त मंदिर के सामने ही निरंधार शैली में बना हुआ है। इस मंदिर का निर्माण गंडदेव वर्मन ने किया था। मूलतः यह मंदिर विष्णु भगवान का था, लेकिन बाद में लगभग 1830 ईस्वी में महाराजा छतरपुर ने मनियागढ़ से पार्वती की मूर्ति यहाँ लाकर स्थापित की। इसलिए इस मंदिर को जगदम्बा मंदिर कहा जाता है। जगदम्बा मंदिर के समीप ही महादेव का एक छोटा सा मंदिर है। इसके प्रवेश द्वार पर शिव की प्रतिमा है। मंदिर का छोटा सा चबूतरा ही प्रतिमा है। मंदिर का छोटा सा चबूतरा ही देखने योग्य है, जिसमें रखी प्रतिमा में चंदेला राजवंश के प्रथम राजा चंद्रवर्मन को सिंह से लड़ते हुए दिखाया गया है। यह चिन्ह अशोक चिन्ह की तरह चंदेला राज्यवंश का राजकीय चिन्ह था। पूर्वी मंदिर समूह के अंतर्गत लगभग तीन मीटर ऊँची हनुमान जी की प्रतिमा गाँव की ओर जाने वाले रास्ते पर बाईं ओर पड़ती है। इस प्रतिमा को श्रद्धालुओं ने सिंदूर से रंग दिया है। इस प्रतिमा का महत्व इसलिए अधिक है क्योंकि इस पर 1922 ईस्वी का शिलालेख है, जो कि Khajuraho में प्राप्त सभी शिलालेखों में प्राचीन है। ब्रह्मा मंदिर लगभग 900 ईस्वी में बनवाया गया था। इस मंदिर के अंदर चतुर्मुखी शिवलिंग है। शिवलिंग के चार मुख के कारण ही मंदिर का नाम ब्रह्मा मंदिर पड़ गया। वामन मंदिर निरंधार शैली का महत्वपूर्ण मंदिर है। इस मंदिर का प्रवेश द्वार या अर्ध मंडप टूटा हुआ है। महामंडप एवं गर्भगृह अच्छी स्थिति में है। मंदिर के गर्भगृह में भगवान विष्णु की वामन रूप में अद्भुत प्रतिमा है। खखरा मठ अवशेष रूप में वामन मंदिर के उत्तर पूर्व में समीप ही स्थित है। एक टूटे से चबूतरे एवं कुछ स्तंभों के यहाँ अवशेष मिलते हैं। यह मंदिर Khajuraho में स्थित एक महायानी बुद्धिस्ट मंदिर था। इसके गर्भगृह में प्राप्त मूर्ति अब पुरातत्व संग्रहालय के प्रमुख कक्ष में देखने को मिलती है। बुद्ध की यह प्रतिमा भूमि स्पर्श ध्यान मुद्रा में है। जवारी मंदिर बामन मंदिर के पास दक्षिण की ओर भगवान विष्णु का मंदिर है। यह अपने छोटे स्वरूप के होते हुए भी अपनी सुंदरता एवं कुछ विशेषताओं के लिए उल्लेखनीय है। मंदिर के गर्भगृह में भगवान विष्णु की प्रतिमा है, जिसका सिर खंडित है। प्रतिमा भगवान विष्णु के वैकुंठ रूप को प्रदर्शित करती है। घंटाई मंदिर Khajuraho गाँव के बाहर की ओर जाने वाले दक्षिण रास्ते पर स्थित है। यह मंदिर अपने स्तंभों पर अंकित सुंदर घंटियों, जो कि सांकलों से लटकी हुई दिखाई पड़ती हैं, के कारण घंटाई मंदिर के नाम से जाना जाता है। अब यह खंडर मात्र रह गया है। Khajuraho में जैन मंदिरों का समूह है, जिसमें मुख्यतः आदिनाथ, पार्श्वनाथ व शांतिनाथ मंदिर हैं एवं इसके साथ साथ कुछ अन्य छोटे छोटे मंदिर भी बने हुए हैं। जैन मंदिर समूह के प्रांगण से निकलते ही दाईं ओर इस नवनिर्मित संग्रहालय में जैन मंदिर के खंडरों से प्राप्त मूर्तियों को परिचय के साथ प्रदर्शित किया गया है। यह नवीन संग्रहालय आधुनिक स्थापत्य कला का एक सुंदर उदाहरण है।
दक्षिण मंदिर समूह के अंतर्गत दूल्हादेव मंदिर Khajuraho में चंदेल राजवंश के द्वारा बनवाए गए शिव मंदिरों में से सबसे नया है। इसका निर्माण 1100 से 1150 ईस्वी के मध्य हुआ था। मंदिर के गर्भगृह में सहस्त्रमुखी शिवलिंग है, अर्थात इस शिवलिंग पर 1000 छोटे छोटे शिवलिंग अंकित हैं। चतुर्भुज मंदिर निरंधार शैली का बना हुआ मंदिर आकृति की दृष्टि से छोटा मंदिर है। इसके गर्भगृह में भगवान शिव की चार भुजाओं की प्रतिमा अभय मुद्रा में दक्षिण मूर्ति शिव को दर्शाती है। एक ही पत्थर की बनी हुई यह प्रतिमा की ऊंचाई 2.7 मीटर की है, जो कि अपने मुखमंडल के भावों के लिए एवं शरीर की त्रिभंगा स्थिति के लिए दर्शनीय है। इसी प्रकार अन्य मंदिरों में Khajuraho की चंदेल कला का स्पष्ट अंकन देखने को मिलता है। कुछ और मंदिर हैं जैसे पार्वती, चौप्रताल आदि भी प्रमुख हैं। कला और सौंदर्य का संगम यह अपूर्व सौंदर्य युक्त मंदिरों की नगरी न केवल आत्मिक सौंदर्य से ओतप्रोत है, वरन भारतीय इतिहास का एक ऐसा मील का पत्थर है जिसे देखकर देश विदेश से आए अनेक पर्यटक दांतों तले उंगलियां दबा लेने को विवश हो जाते हैं। Khajuraho महोबा से 55 किलोमीटर व हरपालपुर से 99 किलोमीटर व छतरपुर से 46 किलोमीटर पूर्व की ओर, सतना से 120 किलोमीटर व पन्ना से 43 किलोमीटर पश्चिम उत्तर दिशा में है। उत्तर मध्य रेलवे ने Khajuraho को महोबा स्टेशन से जोड़ दिया है। महोबा से बस द्वारा सतना रेलवे स्टेशन से पन्ना होते हुए Khajuraho बस द्वारा भी जाया जा सकता है। इंडियन एयरलाइंस कॉरपोरेशन की प्रतिदिन हवाई सेवा दिल्ली से आगरा होते हुए Khajuraho तक जाने के लिए उपलब्ध है। Khajuraho में पर्यटकों के ठहरने के लिए अनेक होटल, लॉज व धर्मशालाएं उपलब्ध हैं।
यदि आप अपना टैलेंट BANJARA BEATS के साथ शेयर करना चाहते हैं तो दो से तीन मिनट का वीडियो हॉरिजॉन्टल में बनाकर इन नंबरों पर भेजें।